तो यहाँ पर हमारे पास कुछ और यूनिक प्रश्न है, कुछ और नए प्रश्न है जो karni ka parimeykaran पर ही आधारित है। बेसिकली यहाँ पर देखो इक्वलिटीज का, इक्वल का साइन है बीच में और कुछ नंबर्स हमारे इस तरफ है, कुछ नंबर इस तरफ है। तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो प्रश्न तुमको दिख रहा है, इस प्रश्न में ये जो वैल्यू दिख रहा है, ये वैल्यू इधर वाले वैल्यू के बराबर होगा। तो हमारे सामने प्रश्न है ए और बी का ऐसा कौन सा मान है जिसके लिए इधर वाला जो वैल्यू है, मान है, वो इधर वाले के, यानी एलएचएस में जो भी दिया है वो आरएचएस के बराबर हो जाएगा। तो इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे, आओ जरा बात करें। इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए हमको करना क्या पड़ेगा, सिंपली देखो गौर से, रूट तीन माइनस एक बट्टे में रूट तीन प्लस एक दिया हुआ है, ठीक है, इसका कर लेंगे parimeykaran। और parimeykaran करने के लिए हमने क्या बताया, यदि रूट तीन प्लस एक दिया है तो गुना का चिन्ह लेंगे और ठीक इसके बाद रूट तीन प्लस है तो माइनस लेकर एक करेंगे, रूट तीन माइनस एक बराबर में इसको तो लिखना ही पड़ेगा हमको ए प्लस बी रूट थ्री। अब अगर आगे देखते हो यहाँ पर रूट तीन माइनस एक आ रहा है, गुने में रूट तीन माइनस एक आ रहा है, इसका मतलब रूट तीन माइनस एक का ये होल स्क्वायर हो जाएगा और बट्टे में क्या हो जाएगा हमारा, बट्टे में हो जाएगा ये रूट तीन प्लस एक और रूट तीन माइनस एक, मतलब ये ए प्लस बी और ये ए माइनस बी के फॉर्म पे आ रहा है, इसका मतलब ये A square minus B square के फॉर्म पे जाएगा तो रूट थ्री का स्क्वायर और माइनस वन का स्क्वायर बराबर हो जाएगा। अच्छा, इसको अगर ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर तोड़े तो ए का स्क्वायर मतलब रूट थ्री का स्क्वायर होगा और रूट थ्री का स्क्वायर कितना होता है, तीन होता है। फिर यहाँ से वन का स्क्वायर तो प्लस वन हो जाएगा और माइनस में टू ए बी होता है तो दो ए बी, ए का मान रूट थ्री, दो रूट थ्री हो जाएगा, बी का मान तो माइनस वन ही रहने वाला है, वन ही रहने वाला है। तो ये हो गया तुम्हारा, ठीक है, ये हो जाएगा हमारे पास तीन का वर्ग करेंगे तो तीन और तीन में से एक घटा देंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, दो हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ पर ये हो जाएगा तीन और एक कितना, चार माइनस दो रूट तीन और बट्टे में दो। यहां से अपन क्या करेंगे, दो कॉमन ले सकते हैं, ले सकते हैं क्या, बिल्कुल, ये हो जाएगा दो दूनी चार माइनस रूट तीन और बट्टे में हो जाएगा दो, यहां से दो से दो कैंसिल हो जाएगा। और इस साइड में हमारा ये तो है ही ए प्लस बी रूट तीन बराबर में ए प्लस बी रूट तीन, ये हो जाएगा हमारा क्लियरली। देखो यहाँ से एक बात समझो बात को, हमारे पास आ क्या रहा है, हमारे पास आ रहा है दो माइनस रूट तीन बराबर ए प्लस बी रूट तीन, ये है। इसका मतलब अगर दोनों तरफ हम अगर तुलना करें तो ए का वैल्यू कितना आ रहा है, ए का वैल्यू आ रहा है दो, और यहां पर देखेंगे बी का वैल्यू कितना आएगा, बी का वैल्यू चूंकि बी प्लस में है ना, बी प्लस में है, इसका मतलब बी का वैल्यू हमारे पास कितना आ रहा है, माइनस का एक। ये तुम्हारा उत्तर हो गया। क्लियर है बात, क्लियर है, बिल्कुल आसान सा प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं।
आगे जो प्रश्न है इसको देखो, ये प्रश्न है हमारे पास तीन प्लस रूट सात बट्टे में तीन माइनस रूट सात बराबर में दे रखा है ए प्लस बी रूट सात। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, थोड़ा karni ka parimeykaran करेंगे, करण करेंगे, तीन बट्टे, तीन प्लस रूट सात बट्टे में तीन माइनस रूट सात गुना करेंगे तीन, यहाँ माइनस है प्लस लेंगे, रूट सात और बट्टे में तीन प्लस का रूट सात बराबर में ए प्लस बी रूट सात। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से क्या हो जाएगा तीन प्लस रूट सात और गुने में है तीन प्लस रूट सात, इसका मतलब ये हो जाएगा तीन प्लस रूट सात का होल स्क्वायर बट्टे में गौर से देखना, यहाँ पर गौर से देखना, तीन माइनस रूट सात तीन प्लस रूट पाँच सात, इसका मतलब तीन ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्म में है, इसका मतलब इसको लिखेंगे ए स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब रूट सात का स्क्वायर, बराबर में क्या है हमारे पास, बराबर में है ए प्लस बी रूट सात। आगे बढ़े, आ जाओ जी। तो ये अगर हम इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर फॉर्म पे चले तो ए का स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर होगा, तीन तिहाई नौ, ठीक है जी। ये ना रूट सात का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा सात plus two A B, two A B मतलब दो तिहाई छः, छः रूट सात हो जाएगा ये, छः रूट अंडर सात बट्टे में तीन तिहाई नौ और माइनस सात, आ जाओ जी, बराबर में हो जाएगा हमारे पास ए प्लस बी रूट सात। अब जोड़ो, नौ सात सोलह, सोलह प्लस छः रूट सात हो जाएगा, बट्टे में नौ में से सात घटा देंगे दो, बराबर में ए प्लस बी रूट सात हो जाएगा। यहाँ से क्या कर सकते हैं, दो कॉमन ले सकते हैं। देखो दो अगर कॉमन लेंगे तो क्या होगा, ये आठ प्लस तीन रूट सात और बट्टे में दो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, ए प्लस बी रूट सात। अब तुम्हारे पास बचा क्या, आठ प्लस तीन रूट सात बराबर में ए प्लस बी रूट सात। अगर दोनों और तुलना करें यहाँ पर तो ए का मान हमको कितना आ रहा है आठ और बी का मान कितना आ रहा है जरा देखना, बी का मान कितना आ रहा है तीन। यही तुम्हारा उत्तर हो गया। चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़े, आ जाओ। अगला जो प्रश्न है बिल्कुल जैसे हमने पहले किया ठीक उसी तरह से करना है। सबसे पहले ये जो करनी दिया गया है इसका हमको करना है, जो भी हमारे पास फ्रैक्शन है भिन्न है उसका करना है parimeykaran। कैसे करेंगे, पाँच प्लस दो रूट तीन बट्टे में सात प्लस चार रूट तीन गुना लेंगे। अब ये जो फ्रैक्शन के यहाँ ये जो फ्रैक्शन है ना पूरा पूरा हमारा भिन्न है, भिन्न है ना, भिन्न को क्या करेंगे, एक इस, इस भिन्न के हर से यानी इससे एक अलग भिन्न बनाना है। जैसे सात यहाँ प्लस है यहाँ माइनस हो जाएगा, चार रूट तीन, सात माइनस चार रूट तीन बराबर में क्या होगा हमारा ए प्लस बी रूट थ्री। आगे बढ़ते हैं, अब देखो जरा, ये पाँच प्लस दो रूट तीन है, ये सात माइनस चार रूट तीन है, मतलब ये दोनों गुना में जाएगा, इस दोनों के बीच में गुना होगा, सात माइनस चार रूट तीन इस दोनों के बीच में गुना होगा। अब ये ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म पे देखो ना, सात प्लस चार रूट तीन और सात माइनस चार रूट तीन, तो इसका मतलब ये A square minus B square के फॉर्म पे जाएगा। ये हो जाएगा सात का स्क्वायर, मतलब ये होगा सात का स्क्वायर माइनस चार रूट तीन का स्क्वायर बराबर ए प्लस बी रूट तीन। क्लियर है बात? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। देन यहाँ पर अगर हम मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, सात को गुना करें पाँच से, सात पच्चे पैंतीस प्लस दो को सात से गुना करेंगे चौदह और रूट तीन हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम इसको गुना करें पंचों का माइनस बीस रूट थ्री हो जाएगा। फिर यहाँ से अगर इसको गुना करें चार दूनी आठ और आठ थ्री का माइनस चौबीस, बट्टे में क्या हो जाएगा, सिंपली इस केस को हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। पी का मान हमको निकालना है। सबसे पहला काम क्या करेंगे, रूट दो प्लस रूट तीन बट्टे में तीन बट्टे रूट दो माइनस दो रूट तीन और इसको गुना करेंगे। किससे गुना करेंगे, ये जो नीचे नंबर आ रहा है इसी से, तीन रूट दो और माइनस है तो प्लस लेंगे यहाँ पर, दो रूट तीन बट्टे में तीन रूट दो प्लस दो रूट तीन बराबर में होगा ए माइनस बी रूट छः। अब आ जाओ आगे, इस दोनों को करना है मल्टीप्लाई, इसको और इसको, इसको क्या करना है मल्टीप्लाई यानी गुना करेंगे तो ये होगा हमारे पास रूट दो प्लस रूट तीन इंटू में हो जाएगा हमारे पास तीन रूट दो प्लस दो रूट तीन बट्टे में तीन रूट दो माइनस दो रूट तीन माइनस में है, तीन रूट दो प्लस दो रूट तीन ए माइनस बी और ए प्लस बी के फॉर्म पे, इसका मतलब लिखेंगे ए स्क्वायर मतलब तीन रूट दो का स्क्वायर और माइनस दो रूट तीन का स्क्वायर बराबर में तो यही होगा ए माइनस बी रूट छः। क्लियर है? अब गुना कर लेते हैं, गुना करेंगे तीन रूट दो से अगर रूट दो को गुना करेंगे तो क्या होगा, रूट दो रूट दो दो हो जाएगा, दो तिहाई ये हो जाएगा छः। इसी तरह से अगर इसको गुना करें तीन रूट दो को रूट तीन से गुना करें तो तीन रूट छः हो जाएगा, प्लस में तीन रूट हो जाएगा हमारे पास छः। ठीक है, अब गुना करते हैं यहाँ से, दो रूट तीन को रूट दो से गुना करेंगे तो दो रूट छः हो जाएगा, दो रूट छः हो जाएगा, और रूट तीन को दो रूट तीन से गुना करेंगे तो तीन दूना ये हमारे पास छः हो जाएगा, ये बट्टे में आ जाएगा तीन तिया नौ दूना अठारह माइनस का दो दूना चार तिया बारह। अब क्या होगा, यहाँ पर है हमारे पास ए माइनस बी रूट छः। आगे देखो इधर करे क्या, इधर करे क्या, चलो कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास हो रहा है छः और छः कितना, बारह, प्लस में तीन और दो पाँच रूट छः, पाँच रूट छः, और बट्टे में क्या है हमारे पास, बट्टे में अट्ठारह में से अगर बारह घटा देंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास छः। कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब समझो बात को, अगर इसको हम लिखना चाहे अलग तरीके से, बराबर में क्या हमारे पास a plus A minus B root six, A minus B root six. अब इसको दूसरे तरीके से हम लिखना चाहे तो लिख सकते हैं बारह बट्टे छः प्लस में पाँच बट्टे छः और रूट छः बराबर A minus B root six. ये हो गया हमारा, ठीक है। अब आ जाओ, ये तो हो जाएगा छः दूनी बारह, तो मतलब दो प्लस पाँच बट्टे छः रूट छः बराबर A minus B root six हो रहा है। अब दोनों और तुलना करें तो ए के जगह पर हमको कितना मिल रहा है, दो मिल रहा है, और बी के जगह पर जो मिल रहा है हमको माइनस का पाँच बट्टा छः मिल रहा है, ठीक है। ये तुम्हारा उत्तर हो गया।